उत्तरप्रिदेश के देवरिया में एक गाउजो विकास से को सो दूर है विकास ना होने के कारण घरों के सामने पानी खटा हो जाता है जिसे कई बीमारिया फैलने का डर लगा रहता है इसी को देखते हुए ग्राम पंचायत की एक यूपती ने विकास की बात को उठाने का प्रेंड लिया है और वो लोगों को जागरुप भी कर रही है आज हम बात करेंगे कि ऐसे गाउं की जहां लोग विकास की बात करने से भी कुतराते हैं विकास के नाम पर ग्राम पंचायत में नाली तक नहीं है लोग अपने घरों का पानी अपने दरवाजे पर एकटा करते हैं जिससे अनेको बिमारी पैदा होने का डर लगा रहता है उसी ग्राम पंचायत में एक ऐसी यूपती है जितने ग्राम पंचायत की विकास की बातों को उठाने का प्रण किया है और ग्राम पंचायत के लोगों को विकास के बारे में जावरूप करने का काम सुलकिया है वह पूरे ग्राम पंचायत में लोगों से घूम घूम कर विकास के नाम पर लड़ाई लड़ने है तो लोगों को अपने साथ खड़ा होने के लिए प्रेद करती हूं नजराई और साथ ही लोगों को जावरूप करने में भूजपुरी फिल्म इस्टार बैवब राय ने लोगों को जावरूप करने वाली बविता पासवान का हर संबब मदद करने का वरोसा दलाया और उन्होंने खुद ग्राम पंचायत में जाकर लोगों को अपने ग्राम पंचायत की विकास कारेयों को कराने के लिए एक जिट होकर उच्छा दिकारियों तक बात पहुंचाने के लिए प्रिज़ किया तो वहीं हमारी संबताता ने ग्राम पंचायत में जाकर लोगों से बात करने की कोशिश की तो वह स्थारे लोगों ने कैमरी के सामने कुछी बोलने से मना कर दिया तो वहीं कुछ लोगों ने कहा कि हमारे ग्राम पंचायत में विकास नहीं हुआ है जबकि विकास होना चाहिए आज हमारे गाहों की पड़िलिकी लड़की ने गाहों के विकास कराने का बीड़ा उठाया है जिसका हम ग्रामबासी पूर्ण रूप से सहोग करेंगे और उसके कदम से कदम में लाकर चलने का काम करेंगे विकास होना चाहिए लेकिन दिकास यहां भी तक कुछ नहीं हुगा अब यहां का सरकार जाना है यहां का समस्या है नाली का समस्या है पानी का समस्या है आप जवरिया जनपत सटे हुए अब ग्राम सबाइब जहां एक तरब मेडिकल कालेज का निर्माण हो रहा है यहां फोरलें की सड़के बन रही है वहां आपके ग्राम सबाइब नहीं चाहते हैं अपके लड़की निकलके और इतने आवाज उठा रही है आप लोगों के तो क्या आप उसको सपोर्ट का मजाएंगे अगरम सपोर्ट है हमारे यह ट्यूबेल का विवस्था भी नहीं है तो भी चाहिए चक्रोट है नाली यह जो भी है तो हम लोग दंकल चलाते हैं पीने के लिए पानी की का सब्सक्राब है पानी वसकी से आधा घंटा प्रकिया कर सकते हैं अपने अपने जगा एक्षा मैं रहते हैं कुरूस और जेंस में इस समय की बात मैं कर लूँ तो कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए और मैंने आवाज उठाया मुझे लगता है कि अगर मैं आवाज उठा रही है तो हमारे गाहं में किसी ने आवाज नहीं उठाया तो जब मैंने नहीं देखा हूं चीजों को तो एजुकेशन एडॉप कर रही थी तब मुझे ये समझ में आया कि गाहों का विकास होना बहुत ज़्यादा जुरूरी और गाहों विकास करेगा तभी देश विकास करेगा और मैंने आवाज इसलिए उठाई कि हमारे गाहों में सबसे पहले आपने देखा कि नदी के किनार है उसका जो जलका शुरॉथ है बहुत गंदा पानी आता है तो आरो प्लाइंट की ववस्तान नहीं है न decision Då स्कुकूल 600 लग नहीं थे दिखाए तो जब से मैंने होश शमाना तब से यह सब चीजे देखी नहीं तो मैंने क्या यह भी ना करो कि आगे की लोग give लगता था अन्य करांब सभाव को देखकर और उस्तानी का और देखकर ठीडियान मैं भूप जादा यूं कहिए तो बहुत जादा गंदा पिल करते थे कि अपने गामें क्या हम लोग अगर मैं आवाज नहीं उठाऊंगी लोग नहीं तो मैं आवाज तो उठाऊंगी इसके खिलाब क्यों जो फैसलीटी गॉप्वर्मेंट हमको देती है वो हमें नहीं मिलती है अवाज नहीं उठाते हैं गवर्मेंट तो दे रही है लेकिन हम को मिलती नहीं है क्यों नहीं मिलती है लैक ओफ एड्यकेशन और लैक ओफ वोईश हम आवाज नहीं उठाते या तो हमको दबा दिया जाता है आपका पूरा नाम मेरा पूरा नाम बविता पासवान है यह ग्राम सभा कोडर है सबसे पहले तो मैं आप लोगों को नमसार करूँ है इसलिए कि थैंक्सफूल इसलिए कि सच में मुझे लग रहा था कि विकास के नाम पे सब चीजे हो रही है लेकिन यह कलाकार होने के नाते सब्सक्राइब कर नाते मैं बविताजी का सपोर्ट इसलिए कर रहा हूं कि यह भी एक कलाकार है और कहीं न कहीं यह लोगों से जुड़ी हुई है आज जब डियम से बात होती है आज एक लड़की होके आज अफिसरों के सामने अपने गाउं की समस्या अपने लिए बनता है कि जहां यह जाए वहां मैं भी जाओं और देखू चीजों को सच में देखके मुझे कभी इतना मैंने बहुत सारे गाउं में शुटिंग किया है लेकिन कमस्कम पानी की विवस्ता होती है आज आरो का पानी हर जग फेसल्टी मेरा भी गाउं है आज कहीं मैं भी द आखी समाज की वीच में जाके खड़े खड़े होके उपने आवह की समांता रही है तो सबसे पहले आएगा आपके गाउं के आपके अपने लोग आने चीह है मुझे लगता है कि आप लोगों को जागूरत होना चीह तो यह बविता जी कर रहे हैं और डफिनेटली हम लोग कहीं न कहीं आगे चलके इसको बहुत बड़ा मोहिम मना रहे हैं चीजों को आगया कि जैसे कारवाई होगी इस कारवाई को हम लोग अंजाम देंगे कि यहां के लोग मुझे नहीं लगता कि अब यह सब होने के बाद अगर यह लोग सपोर्ट करते हैं तो बहुत अच्छी बात है और मैं बहुत मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कलाकार होने के नाते और यह कलाकार है मुझे बहुत फ्रावड फिल हो रहा है कि कम सकर में ल झाल